सच्ची प्रेम कहानी प्रेम कहाने देखा कि वह एक अच्चा आदमी था और उनकी बेटी के लिए सभी तरह से योग्य था लेकिन एक और समश्या थी वह आदमी एक सेनिक था जल्द ही युद्च चिड़ गया और उसे एक साल के लिए विदेश बेजा चा रहा था उसके जानने से एक सब्ताया पहले आदमी ने अपने गुटने के बल बेट कर अपने प्रेम का से पुछा मुझे से शादी करोगी प्रेमिका के आँखों में खुशी के आँशू आ गए उसने अपने आँशू पोंचे और कहा हाँ और वे एक दूसरे के गले लग गए वे इस बात पर सहमत हुए कि जब वह एक साल में वापस आएगा तो वे शादी कर लेंगे लेकिन एक बड़ी तरास्ती हुई उसके जानने के कुछ दिनों बाद लड़की का एक बड़ा एक्सिडेंट हो गया ये एक्सिडेंट गाड़ियों की आमने सामने की टक कर थी जब वह अस्पिताल में जागी तो उसने अपने माता पिता को रोते हुए देखा तुरंत वह जान गई की कुछ गड़बड है बाद में उसे पता चला की उसे प्रेन इंजरी है उसके चहरे की मास पेशों को नियंत्रित करने वाले उसके मस्तिस्क का हिशा शतिक्रत हो गया है उसका कभी सुन्दर और प्यारा दिखने वाला चहरा अब विक्रित हो गया था खुद को आइने में देखकर भैरो पड़ी कल में सुन्दर थी एक परी जैशी थी आज में एक राक्षश हूँ उसका सरीर भी बहुत सारे बद सूरत गाउं से बरा हुआ था वो खुब रोती और फिर उदास हो जाती एक दिन उसने अपने मंगेतर को उनके वातेशी मुक्त करने का फैसला किया वह जानती थी कि वह उससे अब और नहीं चाहेगा वह उसके बारे में भूल जानना चाहती थी और उसे फिर कभी नहीं उसका सामना नहीं करना चाहती थी एक साल तक सिफाही ने पत्तर लिखे लेकिन उसने जवाब नहीं दिया उसने उसे कई बार फोन किया लेकिन उसने कोल रिसीव नहीं किया हलांकि वो ऐसा नहीं करना चाहती थी फिर वो मजबूर थी एक साल पीत गया, एक दिन अचानक मा उसके कमरे में चली गई और उसे बताया कि वह युद से वापस आ गया है लड़की चिलाई, नहीं, करप्या उसे मेरे बारे में मत बताईए उसे मत बताना कि मैं यहां हूँ मा ने कहा, उसकी शादी हो रही है और उसने तुमें अपनी शादी का निमंतन बेचा है लड़की का दिल बेट गया वह जानती थी कि वह अब उससे प्यार करती है लेकिन उसे अब उसे बूलना होगा बड़े दुख के साथ उसने शादी का निमंतन खोला और फिर उसने उस पर अपना नाम देखा उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था उलजन में उसने पूचा यह क्या है तबी युवक फूलों का गुलदस्ता लेकर उसके कमरे में दाखिल हुआ वह उसके पास गुटने टेक कर बेट गया और पूचा क्या तुम मुझसे शादी करोगी लड़की ने अपना चेहरा अपने हाथों से डख लिया और कहा में बदसूरत हूँ तुम अगर ठीक से मुझे देखोगे तो तब तुमें सच्चाई पता चलेगी और उसने अपने चेहरे से हाथ हटा दिया उस शीवक ने कहा तुमारी अनुमती के बिना तुमारी मा ने मुझे तुमारी तस्वीर बेजी जब मैंने वो तस्वीर देखी तो मुझे ऐसास हुआ कि कुछ भी नहीं बदला है तुम अब भी वही हो जिससे मुझे प्यार हुआ था तुम अब भी पहले की तरह खूप चुर्थ हो क्योंकि मुझे तुम से प्यार है दोस्तो अगर अक्सर लोग ऐसी बाती करते हुए पाई जाते हैं कि फ्रेम अंधा होता है सच्चा प्यार सरीर से नहीं आत्मा से किया जाता है लेकिन दुनिया की कड़वी सच्चा यह है लोग इसके विपरित ही करते हैं हाँ इस दुनिया में कहीं कहीं पर सरीर वाला नहीं आत्मा वाला प्यार दिखाई देता है और इसी से साइध इस दुनिया में प्यार का स्थित्वे बना रहता है धन्यवाद मेरी कहानी अच्छी लगे तो लाइक, सेर और सब्सक्राइब जरूर करे